मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज हम EVS के मुख्य पार्ट यानी कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ को देखेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, EVS की मुख्य थीम और उप थीम, जो कि आपको एक नंबर दिलाने के लिए अप्रोप्रिएट है। यानी कि एक तरह से हर बार, जिसे कहते हैं हर बार ज़्यादातर EVS की थीम पूछी ही जाती है। EVS की थीम आप चाहे क्या स्टेट टेट की बात ले लो, CTET की बात ले लो। जैसे आपने एक ट्रेंड देखा था जब हमारा क्या था, ये था 21-22 और 22-23 में आपको क्या मिले, ऑनलाइन पेपर। तो हर दिन यानी कि एक दिन छोड़कर एक दिन, एक दिन छोड़कर एक दिन EVS की थीम पूछी गई थी और एक दिन छोड़ा जो छोड़ा गया था उसमें EVS की थीम कहीं ना कहीं घुमा फिरा कर पूछी गई थी। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं क्या है विषय वस्तु या थीम। यानी कि पर्यावरण के अंतर्गत हम विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण के साथ अध्ययन करते हैं, यानी कि इनका अध्ययन करते हैं। अब आपके जो एनसीएफ 2005 में कक्षा 3 से 5 तक पर्यावरण अध्ययन को 6 भागों में यानी कि एक तरह से विषय वस्तुओं में विभाजित किया गया है। अब विषय वस्तु क्या क्या है, आपको उन विषय वस्तु का भी पता होना चाहिए। यानी कि सबसे पहला आता है, आप ये बताओ आप आते कहाँ से हो, अपने परिवार से। आपका जन्म किस कहाँ हुआ, यानी किसके द्वारा हो, आपकी माता के द्वारा। वो किसका हिस्सा, समाज का। और समाज में यानी कि परिवार कहाँ पर है, समाज का। यानी कि सबसे पहला आएगा परिवार एवं मित्र। याद रखना भाई, सीधे सीधे अगर आपको ये एक भी याद ना हो रहा हो, सिंपल ट्रिक बनाओ कि क्या नाम, आप रहते कहाँ हो, परिवार में। रहने के बाद रहना यानी कि छत मिल गई आपको, फिर क्या चाहिए, भोजन, यानी कि क्या कहिए, भोजन, मुझे खाना खाना है, ठीक है, खाना खा लिया। अब खाने के बाद क्या चाहिए, पानी भी चाहिए, तो यानी कि मुझे पानी चाहिए। आवास, ठीक है, यानी कि क्या है, आवास रहने के लिए भी चाहिए। यानी कि पहले परिवार होगा, फिर खाना होगा, फिर खा, यानी कि आपने देखा होगा कि यार परिवार तो है मेरा, भूख लग रही है मुझे, खाना भी चाहिए, खाना खा लिया, चलो पेट को शांति मिल गई, पानी भी चाहिए, ठीक है, ये कह दिया। यार एक छत और मिल जाती, ये ये भी हो गया। अब जब इतनी नीड पूरी हो गई, यानी कि 4 नीड पूरी हो गई, तो अब 4 नीड के बाद अब व्यक्तिगत नेचर क्या है, व्यक्तिगत नेचर क्या है, ना संतुष्टि होना। जिस व्यक्ति यानी कि व्यक्तिगत नेचर क्या है, व्यक्ति क्या कहता है, आज उसने एक साइकिल ले ली, साइकिल से फिर वो मोटरसाइकिल पे आएगा, मोटरसाइकिल से कार पे आएगा, कार से क्या आएगा, उससे बड़ी कार लेगा, उससे बड़ी से क्या लेगा, उससे महंगी कार लेगा। तो ये कहीं ना कहीं ये क्या है, ह्यूमन नेचर है। और ह्यूमन नेचर क्या कहता है, एक तरह से अन यानी कि संतुष्टि ना होना। <clears throat> अब जब उसके पास रहने को घर हो गया, सब कुछ हो गया, तो अब उस पर क्या करेगा, घर पे ताला लगाएगा और घूमने जाएगा, यानी कि यात्रा करेगा, एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करेगा, या फिर कहना अपने उस यानी कि जो घर को बनाए रखने के लिए या फिर एक तरह से अपने भोजन को प्राप्त करने के लिए अपने परिवार के लिए यात्रा करेगा। कहाँ? अपने ऑफिस, अपने क्या नाम जहाँ कार्यस्थल। तो क्या हो गया, यात्रा हो गया। हम चीज़ों को कैसे बनाएं ये भी उसे पता होना चाहिए। तो यानी कि ये कहीं ना कहीं आपकी छः मुख्य थीम है और छः को छः कहीं ना कहीं आपसे पूछी जाती है। निम्न ऐसे पूछा जाएगा, निम्न में से कौन सी मुख्य थीम नहीं है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए ये कौन सी है आपसे, या फिर ऐसा हो जाए कि इसको सॉरी इस तरह पूछा जाएगा, आ, कथन दे देंगे पाँच छः, उसमें से पूछ लिया जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए। अब आता है उप थीम, ठीक है। उप थीम क्या है? आपसी संबंध, काम और खेल, जानवर और पौधे, ये आपके क्या हैं, उप थीम के उसमें काउंट होती हैं। ध्यान रख लेना, ये भी कम से कम कई बार पूछी गई है। फिर आता है प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के विषय वस्तु थीम निम्न है, यानी कि आपको बताया विषय <clears throat> विषय वस्तु बाल केंद्रित होनी चाहिए, सबको पता है, यानी कि क्या है हमारी पढ़ाई क्या है, चाइल्ड सेंटर्ड है। फिर दूसरा क्या है, विषय वस्तु शिक्षार्थियों को प्राकृतिक और सामाजिक संस्कृति पर्यावरण से जोड़े और उसको एकीकृत करके रखे, यानी कि ये माला है, माला क्या कर रही है, माला को जब तक जोड़े रखोगे तब तक क्या होगा, माला क्या है, माला कहलाएगी, और जैसे ही वो बिखर जाएगी वो क्या कहलाएगी, खाली एक एक मोती, यानी कि मोती। ये क्या है, परिवार, यानी कि ये क्या है, जोड़ने वाली चीज़, और ये क्या है, एक एक मोती है। जैसे आप कहते हो ना, जैसे आपने कहीं ना कहीं कहावत सुनी होगी कि क्या है, जब तक अंगूर गुच्छे में रहता है उसकी कीमत रहती है, और जैसे ही वो अंगूर अलग हो जाता है उसकी कोई कीमत नहीं रहती। वो क्या है, कहते, ये भी आपने सुना होगा, भाई साहब ये क्या ना बीस रुपये किलो है, ये क्या है, मैं आपको दस रुपये दे दूंगा। क्यों? क्यों उसकी कीमत नहीं है? है तो वो भी अंगूर, क्योंकि वो अलग है। तो इसलिए कहीं ना कहीं हम भी क्या पढ़ाते हैं, जब आप क्या करते हो सामाजिक संस्कृति पढ़ाते हो, तो सामाजिक संस्कृति में परिवार का महत्व होता है, एक साथ जोड़ने का महत्व होता है, एकीकृत करके कहीं ना कहीं चीज़ों को रखने का महत्व होता है। विद्यार्थियों को प्रश्न पूछने और खोजने का मौका दो। भैया चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट के टीचर हो, एक्स वाई जेड, ठीक है, यानी कि मैं कह रहा हूँ एक्स वाई जेड किसी के भी टीचर हो, टीचर को क्या करना है, टीचर को बच्चे को क्या करना है, भाई ऐसा करो इस प्रश्न का हल ढूंढ के लाओ। अब बच्चा कहीं ना कहीं अटक रहा है तो उसे क्या करो, जरा सा धक्का मार दो, यानी कि धक्का मारने का मतलब थोड़ा सा एक तरह से उसे कि अच्छा वो कह रहा है कि सर यहाँ तक आ गया मैं, ये इक्वेशन बना दी, अभी ये इसके आगे नहीं समझ में आ रहा क्या हो रहा है, तो कह रहा भाई ए के बाद क्या आता है, आपने कह दिया किस, उसने कहा बच्चे ने सर बी, अब बी भी लगा लो इसमें आगे, तो उसने क्या कर दिया, बी का स्क्वायर। अब अब आगे करके देखो, तो यानी कि उसे यहाँ तक पुश कर दिया, आगे वो क्या करेगा, थोड़ा सा और सॉल्व करेगा। विद्यार्थियों को रटने यानी कि रट कर सीखने का प्रयत्न ना कराना, ठीक है। वह विद्यार्थियों को पर्यावरण के प्रति आदर कराना, पर्यावरण के आदर, प्रति आदर क्या कराओगे, जैसे उसे क्या कहोगे कि आप यानी कि आप जो खाते हो, सब्जियां खाते हो, आप फल जो खाते हो, आप जो ऑक्सीजन लेते हो, वो क्या है, आपके पर्यावरण से ही आती हैं। आप क्या करिए, आपने घर पर एक पेड़ लगाइए, उसे कहीं ना कहीं उसे ऑब्जर्व करिए, उसकी क्या है देखभाल करिए, तो ये क्या है कहीं ना कहीं आपके कारण है। फिर आता है विद्यार्थियों को पर्यावरण को लेकर जागरूक बनाना। जागरूक किस लिए, कि आप ये जो अभी मैंने बताया कि उसे ये मान लीजिए आप ये देखिए कि दिल्ली का पॉल्यूशन क्या हो रहा है, ये पॉल्यूशन की वजह से आप क्या कर रहे हो, इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, तो ये सब कहीं ना कहीं गाड़ियों से कितना धुआं निकल रहा है, धुएं से देखो कितना दसका हो रहा है, तो इस तरह की कहानी आपको बतानी है। यह केवल पाठ्य पुस्तक और शिक्षा के ज्ञान तक सीमित ना रखें, ये क्या है ऑल अराउंड अस, यानी कि लुक लुकिंग अराउंड, इसका नाम क्या है, आसपास। आसपास का मतलब क्या है भैया, ये जो कमरा है, चार दीवारी है, इस तक सीमित नहीं रखना है बच्चे को, इसको ये क्या है पूरी दुनिया, इस तक घुमाना है उसे, ठीक है। फिर आता है विद्यार्थी को परिवार, समुदाय, कक्षा के बाहर से भी जोड़ना है, जिससे वह समाचार पत्र से ज्ञान अर्जित कर, यानी कि एक तरह से सीधे समाचार पत्र छोड़ दो, हमें हमें ये मान के चलना है कि उससे क्या करना है, जो अभी मैंने बताया चार दीवारी तक नहीं सीमित रखना है। भाषा विद्यार्थी को बोलचाल का, यानी कि बोलचाल की भाषा होनी चाहिए, यानी कि जो उसकी भाषा है उसकी कैसी होनी चाहिए, बोलचाल की। बोझ के बिना सिखाना, बोझ के बिना सिखाना आपने देखा होगा, शायद आप जो प्राइवेट स्कूल से पढ़े हो और जो कहीं ना कहीं सेंट्रल स्कूल से पढ़े हो, तो जो मतलब मेरी साथ के हैं, मैं मान के चलता हूँ मेरे साथ के हैं, तो ये मान के चल रहा हूँ मैं कि हमारे टाइम पर जब मैं नाइन्थ, मैक्सिमम नाइन्थ के आसपास, नाइन्थ टेंथ के आसपास एक कॉन्सेप्ट आया था सेंट्रल स्कूल में, जैसे कि मैं केंद्रीय विद्यालय से पढ़ा हूँ, तो सेंट्रल स्कूल में एक कॉन्सेप्ट आया था कि जो छोटे बच्चे यानी कि फर्स्ट और सेकंड क्लास के बच्चों को बैग के बिना बुलाया गया था, यानी कि वो क्या करते थे, बैग उनका वहीं जमा हो जाता था एक बार, वो फिर वहाँ से बिना बोझ के, और बिना बोझ का कॉन्सेप्ट एक तरह से यही वाला कॉन्सेप्ट है जो कपिल सिब्बल जी लाए थे दो हज़ार ग्यारह में, जिसमें हमारा भी एक तरह से मान के चलिए सी सी एफ आया था, और सी सी एफ में एक आ गया था कि बिना बोझ के कॉन्सेप्ट, बिना बोझ के कॉन्सेप्ट मतलब किताबों का बोझ ना देकर उन्हें, और यही कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं उसमें फॉलो हुआ था कि उनकी जो बैग है वो वहीं पर रखे जाएंगे, ये वो बिना बोझ वाला कॉन्सेप्ट था, ठीक है बच्चों। तो ये था आज का टॉपिक, यानी कि आज की दूसरी क्लास। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, जिससे क्या हो आपको संडे को सिर्फ और सिर्फ आपको उल्टी करनी है आप, ठीक है। उल्टी करने का मतलब वो उल्टी नहीं जो क्या है एक तरह से आपके पेट खराब होने और इस तरह की चीज़ें के लिए नहीं, ज्ञान की उल्टी करनी है आपको अपने पेपर पर, ठीक है बच्चों। और नेक्स्ट क्लास देखिए, यानी कि आपको पहली क्लास मिल गई, दूसरी अब ये मिल गई, तीसरी अब नेक्स्ट क्लास देखते हैं। Thank you.